Hello everyone, a very very good morning to all of you जी। नमस्कार आप सभी लोगों को, स्वागत है आप लोगों का आज के सेशन में, स्वागत है आप सभी लोगों का BSP Pharmacy में। तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे, बेहतरीन होंगे। आप सभी लोगों को जय श्री कृष्ण, राधे राधे जी। और आज हम लोग अपना Previous Year Question Paper की जो सीरीज है वो हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। और प्रीवियस क्वेश्चन की सीरीज में हम लोग बेसिकली क्या है, आज अपना 2023 का यानी कि जो पिछले साल जो अपना पेपर आया था उसको ही डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना समय को व्यर्थ करते हुए शुरू करते अपना आज का सेशन और 2023 का अपना Previous Year Question Paper हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। डिस्कस करने का मतलब क्या है कि जो चीजें सोल्व करने वाली होगी वो सोल्व भी करेंगे, सारी चीजों को आपको बताएंगे, कोई भी <coughs> परेशान नहीं होने का। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग जी, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। आ जाइएगा जरा। तो हम लोग क्या है अपनी Previous Year Question Paper की सीरीज अपनी स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप लोगों की पहली यूनिट मैंने कल YouTube पर भी कवर अप करा दिया और ऐप पर भी हम लोगों ने सब कुछ पढ़ा हुआ है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो हमने नहीं पढ़ा हुआ। अगर जो कोई बच्चा ये सोच रहा होगा कि ऐप पर तो कुछ भी नहीं पढ़ाया जा रहा, तो देखिए हमने ऑलरेडी ऐप पर सब कुछ पढ़ लिया है, है ना। अब ऐप पर बार बार अगेन एंड अगेन चीजें करने से कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि हम लोग क्या है वो स्टूडेंट्स है जिनको हम लोगों को बेनिफिट है कि हमने पहले से सब कुछ पढ़ा हुआ है। We are not that type of student कि हमें एग्जाम के भरोसे बैठे रहना है कि एग्जाम टाइम पर कुछ क्वेश्चंस मिल जाएंगे उसके भरोसे बैठे रहना है, क्योंकि हम लोग पूरे सेमेस्टर मेहनत करते हैं, पूरे सेमेस्टर हम लोग लाइव क्लासेस लेते हैं और आप लोग लाइव क्लासेस को अटेंड करते हो, पढ़ते हो। तो इसी वजह से आप लोगों को किसी भी चीज में ज्यादा सिस्टमेटिकली प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, है ना। आ रही बात समझ में? चलिए, तो अब हम लोग क्या है अपना 2023 का पेपर सोल्व करेंगे जी। अगर जो आप 2023 का ये पेपर देख पा रहे होंगे तो यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन, इस पेपर में सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है। अगर जो आप लोग यहां पर देखेंगे कि give structure of the following compounds, है ना। कुछ कंपाउंड्स हम लोगों को दिए हुए हैं जिनके हम लोगों को क्या है स्ट्रक्चर्स पूछे गए हैं। जैसे कि यहां पर हम लोगों से एसिटिक एसिड, ठीक है, हमारा लैक्टिक एसिड, सैलिसिलिक एसिड और सक्सिनिक एसिड, ये अलग अलग एसिड्स दिए गए बेटा जी, इनके खाली हम लोगों को स्ट्रक्चर पूछे गए हैं। अब देखिए 2 नंबर का ये क्वेश्चन है, 2 मार्क्स का ये क्वेश्चन है, <coughs> 2 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। अब इस 2 मार्क्स के क्वेश्चन में 4 क्वेश्चन पूछे गए हैं, <coughs> acetic acid, lactic acid, salicylic acid और सक्सिनिक एसिड। तो मैं आपसे यही बोलूंगा कि अगर जो इस तरीके का क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखे तो जो पूछा है स्ट्रक्चर पूछा है, खाली स्ट्रक्चर बनाइए, और बात खत्म कर दीजिए। खाली स्ट्रक्चर बनाइए, बात खत्म कर दीजिए। जैसे कि आपका <clears throat> एसिटिक एसिड है तो C S three C O O H, या फिर इसका ओपन वाला बना दीजिए, क्या C C H three C double bond O और सिंगल बॉन्ड ओ एच। ये आपका क्या है, एसिटिक एसिड का स्ट्रक्चर हो गया। ऐसे ही आपका क्या है, अपना लैक्टिक एसिड का बना दीजिए, ऐसे आप लोग सैलिसिलिक एसिड का बना दीजिए, ऐसे सक्सिनिक एसिड का बना दीजिए और बात खत्म हो गई। इस क्वेश्चन में इसके अलावा और कुछ भी नहीं लिखना है, ना कोई यूजेस लिखने हैं, ना कुछ लिखना है। अगर जो आप एक और चीज यहां एड ऑन करना चाहते हैं तो आप फॉर्मूला और लिख सकते हो अगर जो लिखना है तो, अदरवाइज इस क्वेश्चन में आपको और कुछ भी नहीं लिखना है। बात क्लियर है? <clears throat> बात क्लियर है बेटा जी? यस और नो फटाक से बोल दीजिए। एक सेकंड, मैं अपना चैट वाला फोन लेता हूं, एक मिनट रुक, एक मिनट रुकेंगे बेटा जी, जस्ट अ सेकंड बस। कोई समस्या हो किसी को इस क्वेश्चन में तो पूछ लेगा भाई। इस क्वेश्चन में किसी को किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो पूछ लेगा भाई। इस क्वेश्चन में किसी को किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो पूछ लेगा भाई। कोई दिक्कत? पहला क्वेश्चन सभी लोग कर लेंगे तो हार्ट वाला इमोजी भेज दीजिए फटाक से। पहला क्वेश्चन अगर जो आप लोग अटेम्प्ट कर लेंगे तो जल्दी से फटाक से write down in chat session फटाक से जी। फिर अगला क्वेश्चन है enlist qualitative test for alcohol. Alcohol के क्वालिटेटिव टेस्ट के बारे में हम लोगों को बताना है, है ना। अल्कोहल के हम लोगों को क्या है, क्वालिटेटिव टेस्ट के बारे में डिस्कस करना है। अब देखिए हमारा क्या है कि अल्कोहल के क्वालिटेटिव टेस्ट और आइडेंटिफिकेशन टेस्ट की बात की जाए तो हम लोगों ने कौन कौन से टेस्ट अपने पढ़े थे। अगर जो आपको याद होगा तो रिटार्ड टेस्ट हम लोगों ने पढ़ा था, हम लोगों ने क्या है क्रोमिक एसिड टेस्ट अपना पढ़ा था, और हम लोगों ने क्या है लुकास रिएजेंट अपना पढ़ा था, है ना, लुकास टेस्ट पढ़ा था। तो ये तीन टेस्ट हम लोगों ने बेसिकली डिस्कस करे थे, जहां पर हम लोग आइडेंटिफिकेशन और क्वालिटी चेक कर रहे थे अपने अल्कोहल की।
अब उन्हीं तीनों टेस्ट का हम लोग मोटा मोटा सा एक्सप्लेनेशन यहां पर दे देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग क्या है, रिटार्ड टेस्ट में क्या था हमारा कि हमारा जो प्राइमरी अल्कोहल थे वो कीटोन में और फिर कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होते हैं after the oxidation, highly oxidising agent that was potassium permanganate. उसके बाद में अपने जो सेकेंडरी अल्कोहल्स है वो किसमें, हमारे कीटोन में कन्वर्ट होते हैं और टर्शियरी अल्कोहल कोई रिएक्शन शो नहीं करते। सेम यही कंडीशन हमारे क्रोमिक एसिड टेस्ट के साथ में होती है, वहां पर भी जो हमारा क्रोमिक एसिड है एज एन ऑक्सीडेशन के तौर पर, हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पर फंक्शन करता है, तो वहां पर भी हमारी सेम ही कंडीशन अप्लाई होती है। ठीक है, इसके अलावा जो हमारा क्या था, लुकास टेस्ट था, वहां पर हमारे क्या थे, क्या बन रहे थे बेटा जी, हमारे बबल्स बन रहे थे, है ना। हम लोगों को क्या है, बबल्स फॉर्म हो रहे थे, बबल्स बन रहे थे। तो ऐसे टेस्ट को हम लोग क्या है बेसिकली हमारा लुकास टेस्ट के बाद टर्शियरी अल्कोहल में रैपिडली फॉर्म हो रहे थे, सेकेंडरी अल्कोहल में क्या थे हमारे आ, 10 से 15 मिनट का समय ले रहे थे, कुछ मिनट्स लग रही थी, और प्राइमरी अल्कोहल में क्या था हमारा आ, घंटों का समय लग रहा था, जहां पर हम लोग बोल रहे थे कि no reaction will be show. ठीक है, तो अगर जो आप लोग ये क्वेश्चन नंबर सेकंड भी अटेंड कर लेंगे तो ये नो फटाक से बोल दीजिएगा। <coughs> अगर जो क्वेश्चन नंबर सेकंड भी अटेम्प्ट हो जाएगा तो यस और नो फटाक से चैट सेशन में कंफर्म कर देंगे भाई। सेकंड क्लियर? चलिए question number third, write what is aldol condensation. Aldol condensation क्या होता है बेटा जी? अब देखिए एल्डोल कंडेंसेशन की हम लोगों को यहां पर मैकेनिज्म नहीं लिखना है। दो नंबर में क्वेश्चन है, एल्डोल कंडेंसेशन का बेसिक इंट्रोडक्शन लिखना है और खाली उसका क्या है बेटा जी, रिएक्शन लिखनी है। तो रिएक्शन क्या होती है एल्डोल कंडेंसेशन की, अगर जो आप लोगों को याद होगा कि जो हमारा क्या था, एसिटिक एसिड है, सॉरी एसिटल्डिहाइड है, C H three C H O, वो रिएक्ट कर रहा था किसके साथ में, C H three C H O के साथ में, जहां से हमारा क्या फॉर्म हो रहा था, एल्डोल प्रोडक्ट अपना बन रहा था। एल्डोल प्रोडक्ट कैसे बन रहा था अपना, C H three single bond C double bond O single bond C single bond H single bond O H और सिंगल बॉन्ड CH3। ठीक है, कुछ इस तरीके का कंपाउंड अपना यहां पर क्या है, एल्डोल कंडेंसेशन के केस में फॉर्म हो रहा है। सर टेस्ट की दो चार लाइन लिखकर नाम लिख, मतलब मतलब समर जी क्या बोलना चाह रहे हो आप?
गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। चलो सबसे पहले यहां पर हम लोग क्या लिखते हैं, एल्डोल कंडेंसेशन के लिए हम लोग जो एक दो लाइन लिखेंगे वो लिख लेते हैं, है ना, एल्डोल कंडेंसेशन के लिए। अभी एक बच्चा बोल रहा है कि भैया थ्योरी भी लिख करके बता दीजिए। देखिए एल्डोल कंडेंसेशन में हम लोग क्या लेते हैं बेटा जी, हमारा ऐसे एल्डिहाइड लेते हैं या फिर ऐसे कीटोन लेते हैं जो क्या कंटेन करते हो, अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, जो क्या कंटेन करते हो, अल्फा हाइड्रोजन। ओके, तो एल्डोल कंडेंसेशन में in the present aldol condensation we are taking the two aldehyde, two aldehyde which have alpha hydrogen, है ना, जिसके पास में क्या है, अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है। उसके लिए हम लोगों ने अल्फा हाइड्रोजन के लिए क्या लिया है, जैसे अपना C S three C H O, ये फंक्शनल ग्रुप है, इसके पास वाला कार्बन अल्फा कार्बन, और अल्फा कार्बन से जितना हाइड्रोजन अटैच वो अल्फा हाइड्रोजन। ओके, अब आप बोलोगे भैया C S three C H O क्यों लिया गया, क्योंकि C S three C H O के पास में सबसे ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन है। अब बोलो भैया तो गलत बात है। देखिएगा आप, जैसे C S three C S two C H O, ये मेन कार्बन, इससे अटैच कार्बन अल्फा कार्बन, और उससे अटैच हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन। यहां पर दो अल्फा हाइड्रोजन है, यहां पर तीन अल्फा हाइड्रोजन। समझ में आई बात? तो हम लोगों ने यहां पर क्या लिया, अपना एसिटल्डिहाइड लिया। क्या लिया बेटा जी, अपना एसिटल्डिहाइड C S three C H O. तो रिएक्शन किसके साथ में कराई, एसिटल्डिहाइड के साथ में, C S three C H O के साथ में, ठीक है। अब यहां पर मेरा आपसे क्वेश्चन है कि यहां पर हम लोग प्रेजेंस किस चीज की लेते हैं, है ना बेटा। जो चीजें बताई है वो सारी चीजें लिखनी है, जो चीजें मैंने बताई है। मैंने बोला है कि खाली रिएक्शन स्किप करना दो नंबर, वरना थ्योरी पूरी लिखनी है, ठीक है। <coughs> जल्दी बताइएगा। राधे राधे जी, good morning, Radhe Radhe, good morning. तो जो हमारा क्या है बेटा जी, अगर जो मैं आपसे बोल रहा हूं कि हमारा एल्डोल कंडेंसेशन है उसमें हमारी प्रेजेंस किस चीज की होती है वो बताइएगा, जल्दी बोलिएगा फटाक से चैट सेशन में। I am waiting for your comment. जल्दी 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 फटाक से फटाक से, राइट डाउन राइट डाउन, जल्दी जल्दी जल्दी।
जल्दी बोलिएगा जल्दी से भाई, बोलो भाई जल्दी से। NaOH, very good बेटा जी, पांडे जी बहुत बढ़िया, NaOH की प्रेजेंस होती है, ठीक है। अब यहां पर क्या होगा, कुछ बॉन्ड्स बनेंगे, कुछ टूटेंगे। कैसे टूटेंगे, यहां पर देखिए, ये सी एच थ्री है अपना, ये ऐसा ही रहेगा, ये कार्बन भी ऐसा ही रहेगा। अब जी ये OH है, ये ऊपर पहुंचा दीजिए आप, OH है ऊपर पहुंचा दीजिए, ये जो OH है ये ऊपर पहुंचा दीजिए। जब ये आपस में बॉन्ड बनाएंगे तो क्या है, यहां से एक हाइड्रोजन टूट जाएंगे और इसके नीचे आ जाएंगे, यहां पर एक हाइड्रोजन आ जाएगा, ये सी एच टू बन जाएगा। क्या बन जाएगा, ये सी एच टू बन जाएगा, ठीक है। अब यहां पर क्या है, ये क्या है, जो सी एच ओ है अपना, ये ज्यों का त्यों रहेगा। ये हमारा क्या बन गया, एल्डोल प्रोडक्ट बन गया। हुआ कुछ नहीं है, खाली क्या हुआ है कि ये OH ऊपर चला गया, जो इन दोनों कार्बनों ने बॉन्ड बनाया है तो यहां से एक हाइड्रोजन टूटा और वो इसके नीचे आकर के अटैच हो गया, ये सी एच टू बन गया और सी एच ओ ऐसा कैसे ही रहा। ये हमारा क्या बन गया, एल्डोल प्रोडक्ट बन गया। क्लियर बात? <coughs> क्या बन गया हमारा, ये एल्डोल प्रोडक्ट बन गया। अब एल्डोल प्रोडक्ट बन गया तो कंडेंसेशन में क्या होगा बेटा जी हमारा, कि हमारा यहां का OH और यहां का एक H बाहर चला जाएगा, यानी कि क्या हमारा H2O बाहर निकलेगा कंडेंसेशन के लिए। क्या होगा बेटा जी, कंडेंसेशन के केस में हमारा H2O बाहर निकलेगा। तो ये OH और यहां का एक H बाहर जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास में, C S three single bond C, यहां पर H है, सिंगल बॉन्ड C और यहां पर H है, क्योंकि एक H तो चला गया है ना, और यहां पर सी एच ओ है, और इनके बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। और यही हमारी क्या होती है बेटा जी, एल्डोल कंडेंसेशन होती है। एल्डोल कंडेंसेशन दो नंबर में पूछा जाए, इससे ज्यादा और कुछ भी भसड़बाजी में मत पड़ना, इससे ज्यादा और कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, बस इतना लिखिएगा, बात खत्म हो गई। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, explain acidity of carboxylic acid and basicity of aliphatic amines. Acidity of carboxylic acid और बेसिसिटी ऑफ एलिफेटिक अमाइंस के बारे में बताना है। Carboxylic acid acidic in nature क्यों होते हैं? Because सबसे बड़ा रीजन क्या था, दे रिलीज क्या, एच पॉजिटिव आयंस, क्योंकि कैलीवेज किसका हो रहा था, एच पॉजिटिव आयंस का हो रहा था। वहां पर ये लिख देंगे आप लोग एसिडिटी ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड में। और अमाइंस जो है अपने, है ना, अमाइंस जो है अपने वो क्या है, एलिफेटिक अमाइंस जो है बेसिक इन नेचर कैसे होते हैं, क्योंकि अमाइंस अपने बेसिक, बेसिक इन नेचर इस वजह से होते हैं क्योंकि कि अमाइंस क्या करते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं।
अब लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो डोनेट करता है according to Lewis theory, that compound was basic in nature, तो that's why aliphatic amines are basic in nature. तो ये दो दो लाइन के रीजन और एक एक लाइन के इसमें रिएक्शन कौन से वाली, जैसे आपका क्या है, जैसे C S three C O H है, या फिर आप C S three C O H मत लीजिएगा, स्पेसिफिकली आर ओ ओ एच लीजिएगा। इसकी रिएक्शन किस साथ में, एन ए ओ एच के साथ में कराइएगा। तो यहां से क्या है कि हमारा देखा जाए तो नॉर्मली हम लोग ओ एच को रिमूव करते, बट कैलीवेज हमारा इसका यहां से होगा। अब N A O H basic in nature है और इसका कैलीवेज हमारा यहां से होगा, ठीक है, क्योंकि जो बेस होता है वो OH नेगेटिव आयन देते हैं और जो एसिड्स होता है वो H पॉजिटिव आयन देते हैं। तो यहां से क्या होगा, ये H पॉजिटिव और OH नेगेटिव मिलकर के वाटर बना लेंगे और यहां से क्या होगा, sodium salt for carboxylic acid बन जाएगा। तो ऐसे आप लोग एक एक लाइन के डेफिनेशन और एक एक लाइन के रिएक्शंस यहां पर लिखेंगे, आयंस का खेल करेंगे। उसके अलावा आपको इस क्वेश्चन में और कुछ भी नहीं करना है। अगला question, what are S N one and S N two reaction, give example. S N one और एस एन टू रिएक्शन क्या होती है, क्या होती है एस एन वन और S N two reaction? They are the part of nucleophilic substitution reaction. S N one full form was unimolecular nucleophilic substitution reaction and S N two full form was bimolecular nucleophilic substitution reaction. थोड़ा सा थ्योरी पोर्शन क्या लिखेंगे, in S N one there was it was two step reaction and carbocation will be form and rearrangement was possible, and in S N two reaction that was a single step reaction where was no carbocation will be formed, there was an a transition state will be formed and a single step complete reaction will be occurs. तो ऐसा आपने थ्योरी लिख दी। उसके बाद में एस एन वन और एस एन टू की खाली रिएक्शन लिखिएगा, मैकेनिज्म मत लिखिएगा, और ये आपका क्वेश्चन इसमें यहीं पर ही समाप्त हो जाएगा। इसके अलावा आपको इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं लिखना है। क्वेश्चन नंबर पांच तक <coughs> अगर जो सभी को क्लियर हो, कोई समस्या ना हो, हार्ट वाला इमोजी भेज दीजिएगा फटाक से। क्वेश्चन नंबर पांच तक अगर जो सभी को क्लियर हो तो फटाक से हार्ट वाला इमोजी भेज दीजिएगा। गुड मॉर्निंग जी, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। <coughs> जल्दी से फटाक से, एक मिनट रुकेंगे और पानी पी लो थोड़ा सा। चलिए आइए जल्दी बताएंगे जी। बिल्कुल बिल्कुल बेटा, बिल्कुल पांडे जी।
अगला question, sp3 hybridization in alkanes. Alkanes का sp3 hybridization पूछा है बेटा जी। तो जो हाइब्रिडाइजेशन में मैंने आपको नॉर्मल सी चीजें बताई हुई हैं, क्या कि सबसे पहले तो आपको यहां पर sp3 hybridization की क्या बेटा जी थ्योरी लिखनी पड़ेगी, बेसिक इंट्रोडक्शन बताना पड़ेगा कि sp3 hybridization are used for the saturated hydrocarbons which contain where the carbon atom contain single bond and the bond angle in the sp3 hybridization was कितना 109.5 degree and the shape of the sp3 hybridization structure was tetrahedral structure. तो इस तरीके से आप लोगों ने थ्योरी लिख दी। थ्योरी लिखने के बाद में आप लोग क्या है वही अपना एक्सप्लेनेशन देंगे sp3 hybridization के लिए। क्या है कि हमारा क्या है ग्राउंड स्टेट में, ग्राउंड स्टेट, या फिर ये मत लिखिएगा इसमें दो नंबर में ग्राउंड स्टेट, एक्साइटेड स्टेट और हाइब्रिड स्टेट स्टेट मत लिखिएगा, एग्जाम्पल लिखिएगा सीधा, एग्जाम्पल एग्जाम्पल लिखिएगा सीधा। और एग्जाम्पल में क्या है आपका मीथेन ले लीजिएगा, CH4, सीधा बना दीजिएगा कार्बन डेट से, और कुछ नहीं लिखना। ठीक है प्यारे बच्चों, इसके अलावा और कुछ भी नहीं लिखना है। ठीक है, चलिए अगला question, what is the structure isomerism in organic compound, give example. जब कल, कल पहली यूनिट पढ़ाई थी, कल ही बोला था कि स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म दो नंबर में पूछा है, ये रहा। क्या लिखना है, स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म की खाली डेफिनेशन लिखिए। स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म क्या होता है, the compound having the same molecular formula but different structures are known as structure isomer and this phenomena is known as structure isomerism. यानी कि ऐसे कंपाउंड जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो पर उनकी स्ट्रक्चर अलग अलग हो, तो ऐसे कंपाउंड को हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चर आइसोमर बोलते हैं, और इसी फिनोमेना को हम लोग स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म बोलते हैं। स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म के एग्जांपल लिखिएगा, है ना, दो चैन बना दीजिएगा जो मैंने कल एग्जांपल आपको बताए थे। इसके अलावा यहां पर आपको टाइप्स के नाम, है ना, टाइप्स ऑफ स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म, तो chain isomerism, positional, functional, metamerism, tautomerism और रिंग चैन, छह के छह के नाम लिख दीजिएगा। बस इतना ही इस क्वेश्चन में आपको करना है। ठीक है, अगला question, what are alkyl halide. Alkyl halides क्या होते हैं? तो जो डेफिनेशन आपको लिखवाई थी सिंपल सी, क्या कि when from general alkane removal of one hydrogen atom, क्या बोला गया कि when from general alkane removal of one hydrogen atom and addition of and क्या है, removal of one hydrogen atom and addition of one halogen atom on the place of hydrogen, the resulting product will be formed that was called alkyl halide. ठीक है बेटा जी, यानी कि वो कंपाउंड्स जो क्या है, जब जर्नल एल्केन में से यानी कि नॉर्मल एल्केन में से हम लोग एक हाइड्रोजन को हटा दें और उसकी जगह अपना एक हेलोजन ग्रुप लगा दें तो हमारा क्या है, जो रिजल्टिंग प्रोडक्ट बनेगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एल्काइल हैलाइड बोलते हैं। एल्काइल हैलाइड दो तरीके का होता है, एक होता है हमारा क्या, हेलो एल्केन, और एक हमारा होता है हेलो एरीन। ठीक है, बस इतना आपको इसके अंदर लिखना है। दो चार एग्जाम्पल चिपका दीजिएगा, कैसे देखिएगा, C S three C L C two H five B R E T C, इस तरीके से आप लोग एग्जाम्पल यहां पर लिख दीजिएगा। ठीक है जी, चलिए अगला question, give brief nucleophilic addition. Nucleophilic addition के ऊपर ब्रीफ नोट लिखना है। यहां पर भी आप लोग अगर जो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन की मैं बात करूं तो मैंने न्यूक्लियोफिलिक एडिशन आपको बहुत सारी जगह केमिकल प्रॉपर्टीज के अंदर पढ़ाया है, तो आप लोग उन केमिकल प्रॉपर्टीज में से कोई भी एक रिएक्शन लिख सकते हो। अदरवाइज न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन आपकी कौन सी है, है ना, आपकी S N one S N two, उनमें से भी आप कोई भी एक रिएक्शन उठा करके यहां पर लिख सकते हो अगर जो आपको न्यूक्लियोफिलिक स्पेसिफिकली एग्जाम में याद नहीं आती है तो। ठीक है जी, और लास्ट आपका Diels Alder reaction. Diels Alder reaction में खाली आपको रिएक्शन लिखनी है और थ्योरी पोर्शन लिखना है। रिएक्शन क्या होती है डाई एल्डर की, हमारा क्या है बेटा जी, जो डाई इन्स है, है ना, जो अपने कॉन्जुगेटेड डाइन है वो एल्कीन के साथ में रिएक्शन करते हैं और यहां पर क्या है, एक साइक्लिक प्रोडक्ट, एक साइक्लो एल्कीन अपना बनाते हैं, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हमारा डाई एल्डर रिएक्शन बोलते हैं। खाली रिएक्शन लिख करके छोड़ देना है और कुछ भी यहां पर नहीं लिखना है। दो नंबर वाले क्वेश्चन बीस में से कितने नंबर का आप लोग अटेंड कर लेंगे, फटाक से चैट सेशन में कंफर्म करेंगे, जल्दी से चैट सेशन कंफर्म करेंगे। <coughs> जल्दी से फटाक से चैट सेशन में कंफर्म करेंगे भाई।
जल्दी से बता दीजिए। इस तरीके से अगर जो मैं क्वेश्चंस को सोल्व कराऊं तो कोई दिक्कत तो नहीं है? अगर जो दिक्कत है तो बताइए, और अगर जो दिक्कत नहीं है तो हर्ट वाला इमोजी भेजिए। 19 प्लस मैं बीसी मजाक करता है। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए दोनों महा इंपॉर्टेंट question S N one, S N two और E one and E two. मैंने हमेशा बोला इन क्वेश्चन को जरूर तैयार कीजिएगा। एस एन वन और एस एन टू को जरूर से जरूर याद रखिएगा, ई वन ई टू को जरूर से जरूर याद रखिएगा। अब 10 नंबर में क्वेश्चन आए हैं दोनों ही। अब ये मत देखिए कि क्या पूछा है क्वेश्चन में, नहीं देखिए, जितना तुमसे S N one S N two आता है सब लिख डालो। S N one S N two का इंट्रोडक्शन लिख डालो। मुझे एक बात नहीं समझ में आती कि एग्जामिनर सस्ते नशे करके पेपर बनाता है क्योंकि कि देखिए अब देखिए S N one S N two यहां पर भी पूछ लिया, अब इस पेपर में I think so नीचे भी था कहीं ना कहीं, अमाइंस है नहीं नीचे नहीं है। हम्म अब देखना ये भी S N one S N two का ही एक भाग है और ये भी S N one S N two reaction भी पूछ ली। भाई एक क्वेश्चन को एक बार ही दो, क्यों दो दो तीन तीन बार देना है कि क्वेश्चन को, है ना। चलिए अब क्या है कि आपको यहां पर बेटा जी क्या इंट्रोडक्शन पार्ट लिखना है, सेकंड थिंग आपको क्या है रिएक्शन लिखनी है, ठीक है। तीसरी चीज आपको क्या लिखना है बेटा जी, मैकेनिज्म लिखना है। चौथी चीज आपको क्या लिखना है बेटा जी, स्टीरियो केमिस्ट्री लिखनी है। पांचवी चीज क्या है आप लोगों को पॉइंट्स को एक्सप्लेन करना है। छठी चीज आपको क्या लिखनी है आपकी आ, जो फैक्टर अफेक्टिंग वाला पॉइंट था, ये ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको लिखने हैं। अभी यहां पर आंसर नहीं खत्म हुआ, एस एन वन और एस एन टू के लिए सारी चीजें लिख दी, फिर एक हेडिंग बनाना difference between S N one and S N two, अगर जो 10 नंबर में आता है तो डिफरेंस बिटवीन, और वो टेबल भी बनाना। टेबल बनाने में कुछ भी नहीं है, इधर जो एक है उधर दूसरा है, है ना। इधर अगर जो कार्बोकैटायन बन रहा है इधर कार्बोकैटायन नहीं बनेगा, इधर अगर जो टू स्टेप है इधर सिंगल स्टेप है, इधर ट्रांजिशन स्टेट नहीं बन रही इधर ट्रांजिशन स्टेट बन रही है, इधर रीअरेंजमेंट पॉसिबल है इधर रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं है, है ना। ये टू स्टेप रिएक्शन है, ये सिंगल स्टेप रिएक्शन है। तो ऐसे करके आप 8 से 10 डिफरेंस आराम से लिख सकते हो और टेबल अच्छी सी बना सकते हो। तो ये आप लोगों को क्या है बेटा जी 10 नंबर में लिखना है इस तरीके से 10 मार्क्स में। अगर जो 7 मार्क्स में S N one S N two और ई वन ई टू आता है तो बेटा जी क्या है टेबल को आप स्किप कर लीजिएगा, बाकी ये वाले पॉइंट्स आपको लिखने ही लिखने हैं।
क्योंकि कि सात और दस नंबर में Organic Chemistry में क्वेश्चन में डिफरेंशिएशन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हम लोग लगभग उतना ही सात नंबर के लिखेंगे और उतना ही दस नंबर के लिए लिखेंगे, क्योंकि हमारे पास में ज्यादा थ्योरी। मैं बोलता हूं अगर जो कोई बच्चा S N one S N two लिखने बैठेगा, है ना, वो तीन साढ़े तीन पेज से ऊपर जा ही नहीं सकता अगर जो सब कुछ भी लिखेगा। डिफरेंस बिटवीन का चार्ट बनाते तो चार साढ़े चार पेज तक जा सकता है, अदरवाइज साढ़े तीन पेज पर जाकर के हर किसी के पेन रुक जाना है, समझ रहे हो। तो वही चीज यहां पर भी होने वाली है। तो हम लोग ज्यादा पेजेस नहीं भर सकते केमिस्ट्री में, हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग खाली अपने क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हैं। क्योंकि अगर जो मैं आपसे बोलूं ये दो नंबर वाले सभी क्वेश्चंस की अगर जो मैं बात करता हूं, मैं गारंटी देता हूं कोई भी बच्चा इन क्वेश्चंस को आठ, आठ पेज, आठ पेज भी बहुत ज्यादा है, पांच या चार या पांच पेज में खत्म हो जाने। जो लोग बोलते हैं कि पेपर भरने से नंबर आते हैं, पांच पेज में बीस नंबर का खत्म हो गया, तो ऐसे तो पांच ही नंबर मिलेंगे हमें, क्योंकि जितने पेज लिखते हैं उतने नंबर मिलते हैं, है ना। तो जो हमारा कंटेंट है हम उसके अकॉर्डिंग लिखेंगे, एग्जैक्ट चीजें लिखेंगे, फालतूगिरी कुछ भी नहीं करेंगे पेपर में। आ रही है बात समझ में जी? क्लियर है बात? यस और नो? सस्ते नशे करके पेपर बनाते हैं लोग। ई वन ई टू में भी यही सारी की सारी चीजें आप लोग लिख लेंगे। और यहां पर देखिए एक और चीज स्पेसिफिकली पूछी गई बेटा जी आपसे, मार्कोनिकोफ रूल। मार्कोनिकोफ पूछा है तो एंटी मार्कोनिकोफ को क्यों छोड़े भाई, उससे हमारी कोई दुश्मनी नहीं है। मार्कोनिकोफ पूछ लिया मतलब एंटी मार्कोनिकोफ। भाई एक बात है कि हम घर पर इन्विटेशन देने के लिए गए, हमने बोला कि भाई साहब सह परिवार आइएगा, ठीक है, सह परिवार आइएगा। अब क्या है, हमने सह परिवार बोला था, अब भैया अगर जो शादी में दिख गए तो मतलब भाभी जी भी आई होंगी, है ना, इनडायरेक्टली हम ये सोच लेंगे। तो ऐसे जब भैया दिख गए हैं तो भाभी जी क्यों नहीं लिखेंगे हम लोग, तो एंटी मार्कोनिकोफ को भी लिखिए, ठीक है। अब ई वन ई टू की बात हुई है तो सिटजिफ और होफमैन काहे पीछे रहे, उनको भी लिखिए। अब आप बोले भैया हम तो ओजोनालिसिस में, ना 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 मुन्ना, वो अलग चीज है, उसको मत लिखिएगा। यहां पर इस आंसर में आप लोगों को इंट्रोडक्शन ये सारी की सारी चीजें लिख देनी है, ठीक है। इसके बाद में आपको क्या लिखना है, यहां पर आपका मार्कोनिकोफ एंड एंटी मार्कोनिकोफ आपको लिखना है, और आपका सिटजिफ एंड होफमैन आपको लिखना है। ये चार टॉपिक और आपको इस आंसर के अंदर इंक्लूड करना है जो दस नंबर में आता है। सात नंबर में आता है तो मार्कोनिकोफ और एंटी मार्कोनिकोफ लिखिएगा, सिटजिफ और होफमैन को स्किप कर दीजिएगा। आई बात समझ में? हाँ क्या ना, बात समझ में आई या नहीं आई? अगला क्वेश्चन है, what is inductive effect, give qualitative test for carboxylic acid, amides and esters. अब देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है जो डायरेक्टली नहीं पूछा है। अब यहां पर हम लोगों से क्या पूछा गया, अब देखिए जो बच्चे ये बोलते हैं फिर आकर के कि भैया आपका बताया हुआ क्या है, नहीं आया, क्या नहीं आया जी, क्या आपने बोला था कि effect of substituent on the acidity of carboxylic acid आएगा, वो आया ही नहीं। भाई ये क्वेश्चन वहीं से ही है। इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट और नेगेटिव इंडक्टिव इफेक्ट, जिसको पॉजिटिव और नेगेटिव आई इफेक्ट हम लोग बोलते हैं। नेगेटिव आई इफेक्ट क्या करता है? एसिडिक नेचर को इंक्रीज करता है, एसिडिटी को इंक्रीज करता है। और पॉजिटिव आई इफेक्ट क्या करता है? एसिडिटी को डिक्रीज करता है। नेगेटिव आई इफेक्ट क्या करता है? बेसिसिटी को डिक्रीज करता है। पॉजिटिव आई इफेक्ट क्या करता है? बेसिसिटी को इंक्रीज करता है। तो ये सारी टर्म्स आप लोग यहां पर लिख देंगे इंडक्टिव इफेक्ट के अंदर। उसके बाद में आप लोग यहां पर क्या है, अपना कार्बोक्सिलिक एसिड का बेसिक इंट्रोडक्शन लिखेंगे। कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होता है उसके एग्जांपल देंगे। उसके बाद में कार्बोक्सिलिक एसिड के क्या है, क्वालिटेटिव टेस्ट के बारे में बात करेंगे। जो क्वालिटेटिव टेस्ट मैंने आपको लिखवाए थे, चार के चार क्वालिटेटिव टेस्ट लिखेगा यहां पर, दस नंबर में क्वेश्चन है, चार के चार अपने क्वालिटेटिव टेस्ट यहां पर लिखेगा। उसके बाद में आपका अमाइड्स के बारे में हम लोग इंट्रोडक्शन देंगे, इंट्रोडक्शन देंगे, पहले इंट्रोडक्शन देंगे अमाइड्स के बारे में। और अमाइड्स के जो तीन क्वालिटेटिव टेस्ट लिखवाए थे वो तीनों के तीनों हम लोग यहां पर लिखेंगे, है ना। Primary amide, secondary amide, tertiary amide, तीनों के लिए लिखवाए थे ना वो। उसके बाद में हम लोग क्या है, एस्टर्स के बारे में लिखेंगे, इंट्रोडक्शन देंगे एस्टर्स का, और उसको इंट्रोडक्शन देने के बाद में उसके जो क्वालिटेटिव टेस्ट मैंने आपको दो लिखवाए थे वो दोनों के दोनों यहां पर लिखेंगे। अगर जो मैं आपसे बोलता हूं कि इस पे क्वेश्चन में आपका ये जो मैं चीज बता रहा हूं इसमें आपका कितना मैटर हो जाएगा, देखिएगा आप लोग, इंडक्टिव इफेक्ट के ऊपर आपका एक पेज जाएगा जब आप वहां पर एग्जाम्पल्स सारी चीजें जब आप लिखने बैठोगे। <coughs> Qualitative test carboxylic acid introduction में चार से पांच लाइन, और क्या है जब चार आप क्या है मेथड्स लिखेंगे, क्वालिटेटिव टेस्ट लिखेंगे, उसमें आपका एक पेज, तो यानी कि लगभग आपका मैं यहां पर बोल देता हूं वन पॉइंट टू फाइव पेज आपका फिल होगा। अमाइड्स में इंट्रोडक्शन लिखेंगे आप लोग, और जब तीन टेस्ट लिखेंगे तो बेटा जी आपका क्या है, एक पेज यहां पर फिल होगा। और आपका क्या है, एस्टर्स में आधा पेज आपका एस्टर्स में जाएगा, आधा पेज आपका एस्टर्स में जाएगा। तो दो पेज तो ये हो गए, एक पेज इधर हो गया, तीन पेज, और क्या है 3.75, यानी कि लगभग चार पेज का मैटर आपका हो जाएगा। और that was enough for us, इतना आंसर, क्योंकि हम लोग को ज्यादा क्यों लिखे भाई, जो चीजें पूछी है उतनी लिखो, बात खत्म करो, है ना। क्योंकि यहां पर क्वेश्चन में बढ़ा चढ़ा करके हम नहीं लिख सकते कि मैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन घुसा दूंगा, क्यों, उसने पूछा नहीं है, फिर भी हम इंट्रोडक्शन तो लिख रहे हैं ना, मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्यों लिखना है। और अगर जो आपको कंटेंट कम लग रहा है तो लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं उसमें भी, पर लेकिन मेरे अकॉर्डिंग इतना आप जैसे लिख, जैसे मैं बता रहा हूं ऐसे आप लिखेंगे तो मोर देन सफिशिएंट रहेगा। आ रही है बात समझ में? मार्कोनिकोफ और एंटी मार्कोनिकोफ शॉर्ट में बताने का तरीका यही है कि देखिए हमारा क्या होता है कि जो हमारा एचबीआर है, एचबीआर है, ठीक है, एचबीआर है, ये जब हमारे एल्कीन के साथ में रिएक्शन करता है, एल्कीन के साथ में, अरे क्या हो रहा है, एल्कीन के साथ में। तो जो डबल बॉन्डेड एल्कीन है, मार्कोनिकोफ और एंटी मार्कोनिकोफ रूल क्या बोलता है कि एक हाइड्रोजन एक के पास में जाएगा और क्या है हमारा बी आर दूसरे के पास में जाएगा। अब एक रूल हमारा क्या बोलता है कि जिसके पास में अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा, डबल बॉन्डेड कार्बन के पास में जिसके पास में हाइड्रोजन ज्यादा, बी आर उसके साथ में जाकर के अटैच होगा। और एक रूल क्या बोलता है, जिसके पास में कम उसके साथ में अटैच होगा। एंटी मार्कोनिकोफ रूल के लिए हम लोगों को क्या याद रखना पड़ रहा है बेटा जी कि हमारा क्या है, पेरोक्साइड की प्रेजेंस होना जरूरी है। अगर जो पेरोक्साइड लिखा है तो मतलब एंटी मार्कोनिकोफ है। अगर जो किसी ने हमसे बोल दे कि एंटी मार्कोनिकोफ के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनाइए तो भी हम एंटी मार्कोनिकोफ के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनाते हैं। बट अगर जो हमारी कोई भी नॉर्मल सी रिएक्शन लिखी हुई है और वहां पर हमसे बोला गया है कि प्रोडक्ट क्या बनेगा और प्रेजेंस में पेरोक्साइड नहीं है, तो हम लोग वहां पर मार्कोनिकोफ रूल के अकॉर्डिंग अपना फाइनल प्रोडक्ट बनाते हैं। ठीक है जी, बात क्लियर है? <clears throat> सर इससे अच्छा है कि आप यूनिट फर्स्ट से फिफ्थ एक एक रिलेटेड कर दीजिए, सारा पेपर करके आएंगे। मतलब समझा नहीं मैं। इससे अच्छा है कि आप फर्स्ट से फिफ्थ यूनिट एक अच्छी सी रिलेटेड कर दीजिए, मतलब एक अच्छे से रिलेटेड कर दीजिए, सारा पेपर करके आएंगे। हाँ, पेरोक्साइड यानी कि H two O two, H two O two भी नहीं बोल सकते हम लोग। पेरोक्साइड को हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि जहां पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन सेंटर में और साइड में कुछ और हो, इसको हम लोग पेरोक्साइड बोलते हैं। ठीक है, ऐसे टर्म्स को हम लोग पेरोक्साइड बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है जी बात? चलिए अब सेक्शन ए और सेक्शन बी अगर जो कर लोगे, ईमानदारी से बताना कब कंफर्म करके कि हाँ कर लेंगे। देखो मैंने बता दिया कि कितना मैटर कौन सा कहां से लिखना है, क्योंकि आप सभी लोग क्लास वाले बच्चों सभी ने पढ़ा हुआ है, मुझसे पढ़ा हुआ है, मुझे पता है कि मैंने कितना पढ़ा है और आपको कितना लिखना चाहिए, वो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, जल्दी से बताइएगा फटाक से चैट सेशन में जी।
चलिए अब यहां पर आगे बढ़ते बेटा जी और हमारे आ जाते हैं क्वेश्चन सात नंबर वाले। सात नंबर वाले क्वेश्चन में हम लोग थोड़ा सा है ना नीचे से पढ़ेंगे। नीचे से कैसे, जैसे कि आप लोगों का एक क्वेश्चन है यहां पर क्या कि give the chemical test of different between primary, secondary and tertiary alcohol. जो केमिकल टेस्ट होते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल्स के, उनके हमें केमिकल टेस्ट के बारे में बताना है। अब इस क्वेश्चन को हम लोग करेंगे कैसे, सबसे पहले इस क्वेश्चन को मैं इस वजह से ले रहा हूं क्योंकि आपको ये पहले भी हम लोग अभी डिस्कस कर चुके हैं। अब इस क्वेश्चन में एक चीज आपको याद रखनी है, क्या याद रखनी है कि सबसे पहले हम लोग यहां पर इंट्रोडक्शन बताएंगे किसका बेटा जी, अल्कोहल का, क्योंकि शायद एग्जामिनर को अल्कोहल के बारे में नहीं पता होगा, है ना, ठीक है। उसके बाद में हम लोग क्या है अल्कोहल के टाइप्स के बारे में बताएंगे, टाइप्स ऑफ अल्कोहल, जो कि हमारा क्या है प्राइमरी अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल और tertiary alcohol. With example, example के साथ में बताएंगे कि ये प्राइमरी होता है, सेकेंडरी होता है, ये टर्शरी होता है, ठीक है। उसके बाद में हमारा क्या है बेटा जी, यहाँ पर केमिकल टेस्ट जो है हमारा आइडेंटिफिकेशन टेस्ट जो हमारे अलग अलग अप्लाई होते हैं अल्कोहल के लिए, वो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। और वही अपना chromic acid test, retard test और लुकास टेस्ट, तीनों टेस्ट को हम लोग यहां पर लिखेंगे, बट इस बार थ्योरी के साथ रिएक्शन भी लिखेंगे। I repeat again कि इस बार थ्योरी के साथ रिएक्शन भी लिखेंगे। और ये आप लोगों का क्या है, सेवन मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो जाएगा, ठीक है, सेवन मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। यानी कि अगर जो आप, मैं आपको अगर जो मोटा मोटा से बोलूं तो तीनों थ्योरी आपके आधे आधे पेज में एक थ्योरी आएगी तो डेढ़ पेज का मैटर उधर हो गया, है ना, और आपका तीन से चार लाइन की डेफिनेशन हो गई। और आप जब इनके एग्जाम्पल्स को बनाएंगे तो क्या है, आ, दो पे, दो से ढाई पेज के बीच में आपका मैटर बनेगा, ठीक है। पर क्वेश्चन सात नंबर का है तो हमें थोड़ा सा कंटेंट और भी लिखना पड़ेगा। और क्या कंटेंट लिखेंगे यहां पर, यहां पर हम लोग कंटेंट लिखेंगे बेटा जी क्या, हमारा basic method of preparation, method of preparation, दो, दो प्रॉपर्टीज लिखेंगे और दो ही केमिकल प्रॉपर्टी लिखेंगे। ये भी हम लोगों को यहां पर लिखना पड़ेगा, ठीक है, ये भी हम लोगों को यहां पर लिखना पड़ेगा। ओके, और ये पेपर, ये क्वेश्चन हमारा जाकर के अब साढ़े तीन पेजेस का हो जाएगा। नोट अ टारगेट की पेजेस भरने हैं, बट कंटेंट जब हम लोगों को हम लिख सकते हैं इस क्वेश्चन में, है ना, क्योंकि हम लोग इस क्वेश्चन में लिख सकते हैं, तो डेट्स वाई मैं आपको बोल रहा हूं कि इस क्वेश्चन को आपको इन सारी चीजों के साथ में लिखना पड़ेगा। बात क्लियर हो तो यस और नो फटाक से बोल दीजिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, जो आप लोगों को यहां पर थोड़ा सा इजी लगेगा, वो है आपका कैनिजारो रिएक्शन। कैनिजारो रिएक्शन, ठीक है, कैनिजारो रिएक्शन आप लोगों का फोर्थ यूनिट से। अब यहां पर हम लोगों को कैनिजारो रिएक्शन में क्या पूरा का पूरा कंप्लीटली कैनिजारो रिएक्शन को लिखना पड़ेगा, ठीक है। हेलो हेलो, सही तो है वॉइस? कैनिजारो रिएक्शन में क्या लिखना पड़ेगा बेटा जी? बेसिक इंट्रोडक्शन, रिएक्शन और आपका मैकेनिज्म। सबसे इंपॉर्टेंट है मैकेनिज्म, ठीक है। ये ये तीनों चीज आपको लिखनी पड़ेगी। कैनिजारो रिएक्शन दो पेज में आपका खत्म हो जाएगा, दो पेज में खत्म हो जाएगा और यहीं पर ही खत्म हो जाएगा ये, इसमें और कुछ नहीं लिख सकते हम लोग, और कुछ लिखना भी नहीं है, है ना। दो पेज में आपका कैनिजारो रिएक्शन खत्म हो जाएगा और इससे ज्यादा हम लोग और कुछ लिखेंगे भी नहीं यहां पर, ठीक है, ओके। अभी मैं वो क्वेश्चंस बता रहा हूं जो एज एन स्टूडेंट मैं अटेंड करता ही करता, ठीक है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है आपका क्या, ओजेनोलाइसिस। ओजेनोलाइसिस, ओजेनोलाइसिस क्या लिख सकते हैं? वही इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं बेटा जी ओजेनोलाइसिस का, रिएक्शन लिख सकते हैं और मैकेनिज्म। ओजेनोलाइसिस का मैकेनिज्म थोड़ा सा बड़ा है तो इसी वजह से बस ये ढाई पेज में आया करके अपने प्राण छोड़ देगा ओजेनोलाइसिस, इससे ज्यादा नहीं लिख पाएंगे। ढाई पेज से ज्यादा ओजेनोलाइसिस नहीं लिखा जा सकता। मैं ढाई पेज भी ज्यादा बोल रहा हूं, और मैं ये बोलूंगा ये भी दो ही पेज में खत्म हो जाएगा, ये भी दो ही पेज में खत्म हो जाएगा ओजेनोलाइसिस भी, और इससे ज्यादा अपने को इसमें कुछ लिखना भी नहीं है, है ना। अब यहां पर इसी क्वेश्चन में एक और क्वेश्चन पूछा गया है, electrophilic addition reaction.
इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन हमारी क्या है बेटा जी, हमारा क्या है यहां पर आप लोगों को जो मैंने क्या है फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन है ना, और इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन पढ़ाई थी ना, वो वाली इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन वन थ्री डेरिवेटिव वाला जो अपने कंपाउंड बन रहे थे वन फोर वाले, है ना, वो वाली रिएक्शन यहां पर लिखनी है। और क्या है आपका दो ही पेज का मैटर विद मैकेनिज्म किसके अंदर जाएगा, इंट्रोडक्शन, रिएक्शन और मैकेनिज्म इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन के अंदर ही जाएगा। तो अब इस आंसर में आपके टोटल क्या है, अप्रोक्सीमेटली चार पेजेस का मैटर होगा, चार पेजेस का मैटर होगा। और चार पेजेस का मैटर मैं अगर जो आपसे बोलूं बेटा जी तो क्या है, कम नहीं है इस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि कि क्वेश्चन ये मेरे अकॉर्डिंग दस नंबर में आना चाहिए था, बट ये क्वेश्चन सात नंबर में आया, पर हम लोग कंप्लीटली लिखेंगे, इसमें कुछ भी छोड़ नहीं सकते हैं। आ रही है बात समझ में? बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? बेटा एक काम करना, आप काम करना कॉलेज वालों की सुनना। देखिए अब मैं आपसे एक चीज बोलूंगा, आप खुद देखिए, ये तो जो जो बोलता है आप उसकी बात सुनिए, पर मेरा एक बार एक्सप्लेनेशन सुन लीजिए। यहां पर ओजोनोलाइसिस है, तीन लाइन की रिएक्शन है। ओजोनोलाइसिस मतलब कि अगर जो हम स्ट्रक्चर बना करके लिखे तो तीन लाइन में हमारी एक है ना, ऐसे जो हमारी लाइनें रहती है, तीन लाइन में हम इस रिएक्शन को आराम से खत्म कर सकते हैं। खत्म हो गया। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है, मैं बोलूं आपसे पांच से छह लाइन में, क्योंकि दो स्टेप हम लोग वहां पर शो कर देते हैं, तो पांच से छह लाइन में खत्म हो जाएगी। आठ या नौ लाइन में आपका आंसर खत्म। और अगर जो आप आठ या नौ लाइन का आंसर ये लिखोगे, मैं गारंटी देता हूं दो नंबर से ज्यादा आपको मिलने नहीं वाले। गारंटी, हर एक बच्चे को गारंटी दे रहा हूं, दो नंबर से ज्यादा नहीं मिलने वाले। दो नंबर में मिल गए तो, है ना। अगर जो आप, मैं आपकी बात बड़ी करता हूं, जिसने भी आपको बोला उसकी बात आप बड़ी करिए, आप उसको ये क्वेश्चन दिखाइए कि क्या इसमें मैं मैकेनिज्म लिखूं या ना लिखूं, और ना लिखूं तो क्या लिखूं, आप पूछिएगा जरा, ठीक है। पूछेगा तो आपका दिमाग खुद बोल देगा कि वो बंदा गलत बोल रहा है। समझो इस क्वेश्चन में हम क्या लिख सकते हैं, समझ रहे हो बात को? <clears throat> भाई S N one S N two reaction है, एक एक लाइन की रिएक्शन है, मैकेनिज्म है ना मेन तो, केमिस्ट्री में मेन तो मैकेनिज्म ही है भाई। S N one S N two में क्या मेन है आप खुद बताइएगा मुझे, मैं आपसे पूछता हूं, वो तो आपका आंसर खुद आपका दिमाग कर देगा। ई वन ई टू में क्या इंपॉर्टेंट है, थ्योरी लिख करके आओगे, रिएक्शन लिख दोगे, मैकेनिज्म कौन लिखेगा? Organic Chemistry मतलब मैकेनिज्म है ना। अब आपका क्वेश्चन मान लीजिए हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन से क्वेश्चन आ जाए, साढ़े सात नंबर में आया था आरजीपीवी में। अब हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन से क्वेश्चन आ जाए और आप उसका मैकेनिज्म ना लिखो, हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन कितने लाइन का क्वेश्चन है, चार लाइन की डेफिनेशन, एक लाइन की रिएक्शन। मैकेनिज्म नहीं लिखोगे तो क्या लिखोगे उसमें? और है ना, समझ रहे हो? तो ये चीजें मतलब कि थोड़ा सा देखिए, फिर उन उन लोगों की बैक आती है हंड्रेड परसेंट जो ऐसा ऐसा आपको गाइडेंस देते हैं। मुझे पता है उनकी खुद की बैक आई हुई रहती है और वो ज्ञान पेलते हैं। <coughs> उनकी खुद की बैक आई हुई रहती है और इधर आकर के ज्ञान पेलते हैं। <coughs> समझ रहे हो? एक सेकंड बेटा जी। और मैं तो हमेशा बोलता हूं, देखो जिंदगी क्या एक्सपेरिमेंट है। मान लीजिए आप कोई बिजनेस करने जा रहे हो, वो सक्सेसफुल होगा इस बात की कोई गारंटी नहीं, क्योंकि आप भी एक्सपेरिमेंट करके देख रहे हो, है ना। अब आप क्या है कि एक एक्सपेरिमेंट करके देख लो, उनके अकॉर्डिंग लिख करके देख लो, आपको खुद पता लग जाएगा जब रिजल्ट आएगा कि वो सही बोल रहे थे या गलत। अगर जो ऐसी सेल्फ डाउट है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट जो चीज आपके लिए गलत है मैं आपको कभी भी उस चीज के लिए मैं नहीं बोलूंगा कि ये चीज आप करिए। अगर जो कोई अच्छी चीज बोल रहा है तो मैं हमेशा बोलता हूँ हाँ अप्लाई कर देना, कोई दिक्कत नहीं। बट कोई अगर जो गलत गाइड कर रहा है तो गलत ही गाइड है, ठीक है। आ रही है बात समझ में? मैं मेरी वीडियो नहीं चल रही है। चलिए अब ये क्वेश्चन हमारे हो गए तीन। कौन कौन से क्वेश्चन हम लोगों ने अटेंड कर लिए? क्वेश्चन नंबर सी हम लोगों ने अटेंड कर लिया, क्वेश्चन नंबर डी हम लोगों ने अटेंड कर लिया और क्वेश्चन नंबर एफ। अब यहां पर एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जी, जो कि, कि पहली बार 2023 में देखने को मिला, जहां पर क्या था कि आईयूपीएसी को सात नंबर में पूछ लिया। अब बच्चे क्या थे, कंफ्यूज थे कि भैया सात नंबर में क्वेश्चन आया आईयूपीएसी का, और सा मैंने एक बोला था कि नाम से क्वेश्चन आएगा, तो ये मैं क्वेश्चन बताया हुआ मैच नहीं हुआ था। पिछली बार क्या हुआ कि थ्योरी पूछ ली आईयूपीएसी की, अब आईयूपीएसी की थ्योरी पूछ ली, अब इसमें करे क्या बच्चे गोल। अब मैं बोलता हूं कि बेटा आपको ये क्वेश्चन तो कुछ करना ही नहीं था, इस क्वेश्चन में कुछ सोचना ही नहीं था। देखिए क्या बोला गया, what is IUPAC system, nomenclature of organic compound. तो क्या करो, आईयूपीएसी क्या होता है, इंट्रोडक्शन लिख दिया, इसकी फुल फॉर्म लिख दी, फुल फॉर्म लिख दी। अब भाई जो आपको रूल्स बताए हैं उनको लिखना शुरू कर दो भाई। थ्योरी पूछ ली तो भी अच्छी बात है ना, रूल्स तुम्हें याद है, दस के दस रूल लिखो। उसके बाद में क्या, तुम्हें जो प्रीफिक्स के बारे में बताया है उसको लिखो और उसकी टेबल को बना दो। तुमको जो सफिक्स के बारे में बताया है उसको लिखो और वो फंक्शनल ग्रुप वाली टेबल बना दो। तुम्हें जो वर्ड रूट के बारे में बताया है उसको लिखो और उसके क्या है वो वर्ड रूट वाले नंबर ऑफ कार्बन वाले टेबल बना दो। तो भाई टेबल टेबल बनाने में तुम्हारा क्या दो पेज भर जाने हैं, दो पेज तो टेबल टेबल बनाने में भर जाने हैं, है ना। जस्ट अ सेकंड बेटा जी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में तो मैं तो बोलता हूँ अगर जो ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो अपने आप को भी भाग्यशाली समझिएगा कि नाम लिखने में दिक्कत गड़बड़ हो सकती थी, इसको लिखने में क्या गड़बड़ होगी। नियम आपको याद है, कौन सी चीज को क्या बोलते हो आपको पता है। अब इसमें कुछ ऐसा नहीं था कि कुछ हाउ बिलाऊ लिखना था, यही तो सारी चीजें लिखनी है, जो हमने पढ़ा है वो लिखना है, है ना। जो हमने पढ़ा है वो हम लोग लिख सकते हैं। जैसे आप लोगों का आईयूपीएसी की फुल फॉर्म क्या होती है, international union for pure and applied chemistry, है ना। प्रीफिक्स मतलब क्या होता है, that type of thing which will we add before the name, and suffix means क्या होता है, which we add after the name, है ना। प्रीफिक्स मींस ब्रांच चेन और cyclic compound, suffix was the relationship between carbon and carbon and the functional group. और वर्ड रूट मतलब क्या होता है कि number of carbon atom present in the principal chain. Prefix one prefix two की टेबल बना दो, वही Cl को क्लोरो, Br को ब्रोमो, F को आइडो, सॉरी आई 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 को आइडो, F को फ्लोरो, NO NO2 को नाइट्रो, NO को नाइट्रोसो, है ना, एल आर को एल्काइल, ऐसे टेबल बना दिया। उसके बाद में वर्ड रूट की टेबल बना दीजिए। क्या हमारा क्या है, वन को मैथ, दो को एथ, तीन को प्रोप, चार को ब्यूट, पांच को पेंट, छह को हैक, सात को एप्ट, आठ को ओक्ट, नौ को नन, दस को डेक, ग्यारह को अनडेक, बारह को डूडेक, बारह तेरह को ट्राईडेक, चौदह को टेट्राडेक, पंद्रह को पेंटाडेक, ऐसे बना दीजिए। उसके बाद में क्या है आपका सफिक्स वन को लिख दीजिए। क्या आपका जो का सिंगल सिंगल बॉन्ड है तो means alkane, we use suffix ane, है ना। Carbon attach with carbon by the help of double bond, then there was alkene, we use ene, है ना, suffix we use ene. Carbon attach with carbon by the help of triple bond, then we use क्या हमारा that was alkyne, we use suffix as an yne, Y N E, ऐसे लिख दिया। फिर सफिक्स टू पर आ जाइए, टेबल बना दीजिए फंक्शनल ग्रुप वाली, मेन मेन जो भी याद आए उनका टेबल बना दीजिए, है ना। एक दो एग्जाम्पल अपनी मर्जी से दे दीजिए इसमें, और आंसर में करना क्या था, तो ये क्वेश्चन भी मैं तो अटेंड करता, आप अटेंड करते नहीं करते, that was your choice. अब ये चार क्वेश्चन हमारे हो गए।
अब एक क्वेश्चन 2023 के पेपर में एक और अटपटा क्वेश्चन पूछा गया। वो क्या क्वेश्चन था कि write down the isomerism, sorry IUPAC of carboxylic acid, write IUPAC nomenclature rule of naming of carboxylic acid, है ना, कि कार्बोक्सिलिक एसिड के आईयूपीएसी नेमिंग लिखने का रूल्स क्या होते हैं। अब ये क्वेश्चन में क्या है कि बड़ा ही मुझे देख करके हंसी आई थी जब मैंने पेपर को देखा था। क्यों हंसी आई थी? क्योंकि ये क्वेश्चन तो वो था कि जो हम नोमेनक्लेचर हम लोग बताते हैं कि मैंने पहली यूनिट में पढ़ा दिया, पांच यूनिट में मैं पढ़ाऊंगा नहीं क्योंकि मैंने पढ़ाया हुआ है। तो इसमें करना क्या था इस क्वेश्चन में, ये खाली क्या है आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर खाली बोलने के लिए। जैसा आप लोगों ने देखा होगा ना कि बड़ी बड़ी पिक्चर में क्या होता है कि आगे तो छोटी सी दुकान रहती है, पीछे क्या है दो नंबर का काम चलता रहता है। दो नंबर का काम जैसे कि ड्रग्स, ये सब चीज की सप्लाई चलती रहती है, हथियारों की, ड्रग्स। तो वही चीज यहां पर है, वही चीज यहां पर है कि हमसे पूछा आईयूपीएसी का नोमेनक्लेचर है, थोड़ा सा गुमराह करने के लिए कि बच्चा सोचो ओ शिट आईयूपीएसी का नोमेनक्लेचर तो मैंने पढ़ाई, सॉरी कार्बोक्सिलिक एसिड का नोमेनक्लेचर तो पढ़ना ही भूल गया, शिट, अब ये क्वेश्चन नहीं बनेगा। भाई वो खाली आपको गुमराह कर रहा है। आईयूपीएसी का नोमेनक्लेचर कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए क्या होता है कि हम लोग ओइक एसिड यूज करते हैं, है ना, कार्बन को हम लोग पेरेंट चैन प्रिंसिपल चैन में काउंट करते हैं। नाम लिख दो एक दो एग्जांपल, इससे बड़ा और कुछ रूल है कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए, कुछ कल अलग से टपका है कार्बोक्सिलिक एसिड। अब और लिख क्या सकते हैं, एग्जामिनर बोल रहा है कि मैं नोमेनक्लेचर की बात कर रहा हूं कि नामकरण कैसे कर सकते हैं, तो अब उसकी कुंडली भी बता मुझे। कुंडली मतलब क्या कि कैसे क्या कुछ कब क्या होगा, शनि राहु कैसे क्या है, मतलब क्या कि भैया उसका इंट्रोडक्शन भी लिख कार्बोक्सिलिक एसिड का, उसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन भी लिख, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज भी लिख, केमिकल प्रॉपर्टीज भी लिख, यूजेस भी लिख, और क्या है कुछ एग्जाम्पल्स भी बता जिनके स्ट्रक्चर के स्ट्रक्चर भी बनाना, जो स्ट्रक्चर एंड यूजेस होता है। तो ये सारी की सारी चीजें लिख, बताओ, क्योंकि आप लोग क्वेश्चन को देख करके घबरा जाते हो। आधे से ज्यादा बच्चे बोलेंगे आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर में सात नंबर का कैसे लिखते सर, हम तो सात ही लाइन लिख पाए हैं। सात लाइन आप सही लिखे हो, उससे ज्यादा आप लिख भी नहीं पाओगे, मैं ही नहीं लिख पाऊंगा आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर में और क्या क्या लिख सकते हैं, है ना। बट क्या है कि हमारा आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर पूछा है यहां पर, ट्राइबल नेमिंग भी नहीं पूछी है। तो नेमिंग कैसे करते हैं, आठ दस का एग्जांपल दे दीजिए, नाम लिख दीजिए आप लोग, और क्या है फिर ये मेथड ऑफ प्रिपरेशन, ये सारी की सारी चीजें एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है, ओके। तो ये मैं अगर जो एज एन स्टूडेंट होता तो मैं इन पांच क्वेश्चन को अटेंड करता।
ओके, अब हमारा पहला और दूसरा क्वेश्चन जो दिया हुआ है उसमें हम क्या क्या लिखें। पहला क्वेश्चन है describe three method of preparation of amines. अब देखिए तीन मेथड ऑफ प्रिपरेशन अमाइंस के पूछे। अब कोई बोलने लगे अमाइंस के तीन मेथड ऑफ प्रिपरेशन लिख देंगे, मैंने तो पांच से छह बताए हुए हैं, चलिए लिख दिए तीन मेथड ऑफ प्रिपरेशन, तीन लाइन में आगे बात खत्म हो गई। अब इतने में क्या सात नंबर थोड़े ना मिल जाएंगे, आप ही एग्जामिनर हो, आप खुद ही नहीं दोगे किसी को सात नंबर, तो क्या है एग्जामिनर बोल रहा है कि जब मैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन पूछ रहा हूं तो भाई वो किसी ना किसी चीज में उपयोग भी होता होगा अमाइन, उसकी कुछ ना कुछ भौतिक अभिक्रियाएं भी होंगी, कुछ रासायनिक अभिक्रियाएं भी होंगी, है ना, कुछ उसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट भी होंगे। तो लिख डाल भाई, पढ़ करके क्यों आया है तू, बेसिसिटी ऑफ अमाइंस के बारे में लिख दे, है ना, effect of substituent on the basicity of amines लिख दे। तो भैया ये क्वेश्चन में आपको सब कुछ, all the things about amines आपको यहां पर लिखनी है, नहीं छोड़ना है कुछ भी, ठीक है। आ रही है बात समझ में? तुम लोग शांत क्यों हो गए, कोई दिक्कत हो गई क्या? क्यों भाई, कोई दिक्कत हो गई क्या? कोई समस्या, कोई दिक्कत? मैं दिख नहीं रहा क्या आपको? तुम लोग शांत क्यों हो गए? एकदम ऐसा हो गया जैसे सन्नाटा हो गया हो, कोई दिक्कत हो गई हो क्लास में। <clears throat> ठीक है, अब लास्ट क्वेश्चन आपका क्या है? Saytzeff rule, Saytzeff product. Last question क्या है आपका? Saytzeff rule with suitable example. <clears throat> अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, सेटजिफ रूल कहां पर आता है? ई वन ई टू के केस में आता है, जहां पर हमारा क्या है, ई वन के केस में आता है, बेसिकली मेजर और माइनर प्रोडक्ट बनते हैं। सेटजिफ ऑफ हॉफमैन महीते बनता है हमारा। तो भाई वही चीज हम लोग दोबारा से यहीं पर ही लिख देंगे, वही चीज दोबारा से हम लोग यहीं पर ही लिख देंगे। ई वन का पूरा का पूरा डाटा, पूरा का पूरा बायोडाटा, वहां पर मेजर और माइनर प्रोडक्ट बनेंगे। जो मेजर प्रोडक्ट बनेगा वो किस टेम्परेचर पर बनेगा और क्या है, उसी को हम लोग सेटजिफ प्रोडक्ट बोलते हैं, और जो माइनर बनता है उसी को हम लोग हॉफमैन प्रोडक्ट बोलते हैं। और यही हमारी क्या है बेटा जी, कंप्लीट आप लोगों का 2023 का पेपर है। और मैं इस पेपर को देखने के बाद में मैं महा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अलग हटा देता हूं, सब चीज को अलग हटा देता हूं। जो बच्चा डिजिटल मास्टर और क्रैश कोर्स वाला है। मैं ये गारंटी के साथ बोलता हूं कि एक सिंगल सेक्शन ऐसा नहीं होगा जो उससे नहीं बनता होगा। मैं गारंटी के साथ प्रॉमिस करता हूं कि सात नंबर वाले पांच के पांच क्वेश्चन वो आराम से अटेंड करके आता, दस नंबर वाले दो क्वेश्चन आराम से अटेंड करके आता, और जो दो नंबर वाले दस के दस क्वेश्चन है आठ या नौ उनमें से आराम से अटेम्प्ट कर लेता। एक दो क्वेश्चन की तो मैं बात नहीं बोलता, एक दो क्वेश्चन स्किप हो जाता कोई दिक्कत नहीं, पर आठ क्वेश्चन या नौ क्वेश्चन वो आराम से अटेम्प्ट कर लेता। इतनी मैं गारंटी ले सकता हूं, स्टैम्प पर लिख करके बोल सकता हूं। अच्छा, कंसंट्रेशन, फोकस, वाह बहुत बढ़िया। अगले सेमेस्टर से ऐसे कंसंट्रेशन रखना बस क्लास में। अब एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं, क्या काम करते हैं, ये जो पेपर डिस्कस किया है अभी टेस्ट में यही पेपर दे देते हैं और देखते हैं किसके कितने नंबर आते हैं। कैसी रही जी? अभी जो ये पेपर डिस्कस किया है टेस्ट में इसी पेपर को देते हैं आज और देखते हैं कितने बच्चे अटेंड करते हैं और कितने नंबर लेकर के आते हैं। ओके, कैसी रही भाई, जल्दी बताओ। <coughs> अभी जो दस बजे से आपका टेस्ट शुरू होगा उसमें यही सारे क्वेश्चंस दे देते हैं, यही पूरा पेपर दे देते हैं। <clears throat> क्यों भाई, जल्दी बोलो फटाक से। <clears throat> फिर चुप हो गए। <clears throat> चलिए, अच्छा अब ये बताइए, अच्छा अब ये बताइए कि इस पेपर को देखने के बाद, जो ये 2023 का पेपर है, इस पेपर को देखने के बाद में कितने बच्चों को थोड़ा सा कॉन्फिडेंट बिल्डअप हुआ है कि मेरा पेपर ऑर्गेनिक का अच्छा हो जाएगा? <clears throat> इस पेपर को देखने के बाद में कितने बच्चों को लगता है कि 2024 का जो पेपर है मैं आराम से कर लूंगा ऑर्गेनिक का, अगर जो ऐसा पेपर आता है तो? कितने बच्चों को ऐसा लग रहा है? हार्ट वाला इमोजी भेजिएगा फटाक से चैट सेशन में।
तीन बजे खत्म होगा बेटा टेस्ट। ओए फर्स्ट यूनिट काय को याद कर रहे थे? दस बजे टेस्ट शुरू होगा और तीन बजे खत्म होगा, ठीक है। तो अब आप लोगों का पहला पेपर हमने डिस्कस कर लिया और जो जो चीजें मैंने आपको बताई हैं, ठीक है, उस तरीके से आपको मैंने बता दिया सारी चीजें। अब आपका टेस्ट होगा और जो बच्चा टॉपर रहेगा उसकी कॉपी आपको एज यूजुअल मिल जाएगी, जैसे आपको मिलती हुई आई है। और जो क्वेश्चंस आपसे सही से अटेंड नहीं होंगे तो वो मैं आप लोगों के लिए आज एक चीज लेकर के आया हूं, हमारा पिटारा। मेरे पिटारे में से उसका आंसर आपको मिलेगा। जैसे कि आपका एल्किल हैलाइड की अभी डेफिनेशन पूछी थी, तो ये रही एल्किल हैलाइड की डेफिनेशन। मेरे पिटारे में से आपको आज नोट्स मिलेंगे, ठीक है, कि नोट्स में आपको फिर उसके बारे में लिखना कैसे है। ये मेरा पिटारा है, ठीक है, जिसमें से मैं हमेशा जब भी कोई भी आपको चीज पढ़ाता हूं तो उसके नोट्स मेरे इस इसके अंदर है, पहले से लेकर के चौथे सेमेस्टर तक, फर्स्ट टू फोर्थ सेमेस्टर के जो नोट्स हैं वो इस पिटारे के अंदर कैद है, यानी कि चार सेमेस्टर एक ही नोट्स के अंदर। आप बोलो भैया कैसे आ गए, तो वो मेरा तरीका है लिखने का, है ना। आ, आप लोगों को जो कूपन कोड है बेटा जी, वो आपका जो ऑफर चलेगा वो 20 तारीख से आपका 30 तारीख तक ऐप वाले बच्चों के लिए चलना चलेगा, ठीक है, जो भी बच्चे हैं, ओके। तो आप लोगों के लिए जो ऑफर है वो 20 तारीख से 30 तारीख के बीच में चलेगा, ओके। मतलब कि आपको मैं एक कूपन कोड दे दूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप अभी कोर्स के चक्कर में लग जाएं और अपनी पढ़ाई को स्किप करें। आखिरी पेपर रहेगा, उस टाइम पर आपका भी माइंड बिल्कुल रिलैक्स हो जाएगा, तीन पेपर आपके हो चुके होंगे। तो जो आपका थर्ड थर्ड सेमेस्टर के लिए जो कूपन कोड रहेगा वो आप लोगों को 20 से 30 तारीख के लिए ऐप पर आपके लिए एक्टिव करा दिया जाएगा, तो आप उस कूपन कोड को अप्लाई करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। परेशान मत होइए, आपके लिए स्पेशल ऑफर आएगा, है ना, पांच सौ रुपए का फ्लैट ऑफ रहेगा आप लोगों के लिए मास्टर कोर्स पर। और क्या है आप लोगों के लिए टू हंड्रेड रुपीज का फ्लैट ऑफ रहेगा डिजिटल कोर्स पर, ठीक है। तो मतलब कि जो चौबीस सौ निन्यानवे का कोर्स है वो आपको दो हजार रुपए का पड़ेगा, यानी कि उन्नीस सौ निन्यानवे का पड़ेगा, जो भी आप ऐप पे बच्चे हो जितने भी। और जो डिजिटल कोर्स किसी को ज्वाइन करना तो वो चौदह सौ निन्यानवे का है, वो आपको कितने का पड़ेगा बेटा जी, आपका बारह सौ निन्यानवे रुपए का पड़ेगा। तो ये आप लोगों के लिए, आपके लिए स्पेशल ऑफर आएगा ये, क्योंकि अभी इंडिपेंडेंस डे, रक्षाबंधन है ना, जन्माष्टमी, इन पे तो ऑफर चलेगा ही ऐप पर, पर आप सभी लोगों के लिए अलग ऑफर रहेगा, यानी कि सबके लिए डिजिटल कोर्स पर डेढ़ सौ रुपए का ऑफर, मास्टर कोर्स पर कितना तीन सौ या ढाई सौ रुपए का ऑफर रहेगा, जो नॉर्मली अभी ऑफर्स आएंगे। बट आप सभी लोगों के लिए पांच सौ रुपए का फ्लैट डिस्काउंट रहेगा, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा बेटा अभी, ऐसा नहीं होगा बेटा अभी, कंप्लीट का टेस्ट होगा हमारा, क्योंकि कि हम लोग यूनिट बाय यूनिट नहीं कर सकते हैं अभी, ठीक है। हमारा, हम लोग कंप्लीट का टेस्ट लेंगे और फिर उसको शाम को डिस्कस करेंगे। चलिए अब आप लोगों का दस बजे टेस्ट शुरू हो जाएगा। Thank you so much for joining this session. अब आज की क्लास कैसी लगी एक बार फटाक से फीडबैक दे दो, हर एक बच्चा, हर एक बच्चे का फीडबैक चाहिए, किस कैसी कैसी क्लास लगी आप लोगों को। मैंने ए, मैंने कब बोला यूनिट वाइज टेस्ट होगा? मैंने नहीं बोला भाई यूनिट वाइज, मैंने कब बोला? मैंने बोला यूनिट वाइज YouTube पर सोल्व करेंगे, ऐप पर Previous Year Question Paper को सोल्व करेंगे, प्लस डेली आपका एक एक मॉडल पेपर आपको मिलेगा। मैंने ये बोला था। मैंने कब बोला यूनिट वाइज होगा? झूठे। फुल ईयर का डिजिटल कोर्स है आपका चौबीस सौ निन्यानवे का, और मास्टर कोर्स है आपका चवालीस सौ निन्यानवे का। बिल्कुल यही पूरा पेपर यही रहेगा, ये वाला पेपर रहेगा पूरा। अब अब बच्चे सोलेंगे सर दस बजे से टेस्ट क्या शुरू होगा, हम तो अभी छापना शुरू कर देंगे, हैं? अभी से लिखना शुरू कर देंगे। चलिए ओके, तो अब आप लोग टेस्ट दीजिएगा, ऑल द वेरी बेस्ट। अब हमें जाना है, bye bye everyone, have a nice day to all of you, all the very best for your test. Bye bye बच्चा जी, थैंक यू सो मच।